जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बालाजी सर का आ, मैसेज आया है, उनका फ़ोन आया, उन्होंने बोला कि कुछ ऐसे वीडियोस बनाओ जिससे जिससे लोग अपने घर में सुख और शांति से रह सके। जैसे खुद हंसती हो, चिंता नहीं करती हो, एंजॉय करती हो, वैसे ही बाकी लोग भी एंजॉय करें। तो है तो सिंपल, अगर आपको जानना है तो बताओ। उनकी रिक्वायरमेंट थी तो मैंने सोचा आपसे भी पूछ लेती हूँ, दोनों का साथ साथ काम हो जाएगा। बोलिए, सुख से रहना चाहते हैं या जैसे अभी चल रहा है वैसे ही चलाना चाहते हैं? अगर आसान तो ये है जो मैं बताऊंगी, लेकिन लगेगा आपको वो मुश्किल, हालांकि है आसान। तो मुश्किल वाली चीज़ को छोड़ना है आपको जो आप फॉलो करते हो अभी, जिससे आपकी अकाउंट में बैड वाली कर्मास बढ़ते हैं, तो उसे छोड़ना है और गुड वाले कर्मास को बढ़ाना है। सिंपल सा फार्मूला है, खुश कैसे रहें और खुश कैसे रखें। जब भी कोई कर्म उदय में आए, अशुभ कर्म जो दुख देता है मन को, तन को, परिवार को, समाज को, देश को, जैसे कोरोना आया, शरीर में, घर में आई तकलीफ़ तो शरीर में सबके आई, मन भी थोड़ा परेशान हुआ। तो ऐसे अगर कर्माज आते हैं उदय में, तो हमें क्या सोचना, क्यों दुखी नहीं होना और क्यों खुश रहना। तो सिंपल सा फॉर्मूला है, बहुत सिंपल। जो हम कर्म करते हैं ना, चाहे आज वो चाइना कर रहा है, कभी जाने अनजाने वो कर्म हमने किए हैं, वो ही हमें उदय में आए हैं। आज हम आर्य क्षेत्र में हैं, आर्य कुल में हैं, आर्य धर्म को फॉलो करते हैं। हमारा देश पूरा आज अटैक नहीं करता है, सिर्फ प्रोटेक्ट करता है अपने आप को। तो इस टाइप की प्रवृत्ति कभी किसी और की रही होगी और हमारी नहीं रही होगी। जब हमारी नहीं थी तब हमने ऐसे कर्मास को अपने अकाउंट में लिया, तो उसी को हम आ, कैसे भी करके ख़त्म करेंगे, तब वो ख़त्म होंगे और तब वो बैलेंस होगा। तो जो हमने ले लिया उधार वो हमें चुकाना है। तो सिंपल सा फंडा है कि जो कर्म हमने किए हैं वो किसी और के थ्रू उदय में आते हैं, वो सिर्फ निमित्त मात्र होते हैं। उपादान हम स्वयं होते हैं, उनको हमने खुद ही उपार्जन किया होता है। तो अगर हम आ, को सुखी रहना है तो हम यही सोचना है कि आज हमारा कर्ज उतर रहा है, हमने एक दिन कर्ज लिया हुआ था, तो कर्ज उतरने में खुशी होनी चाहिए। और जिसके प्रति हमें गुस्सा आता है, जिसकी वजह से हम दुखी होते हैं, जिसकी वजह से हम रोते हैं, कुछ भी करते हैं गलतियाँ कर्म उदय पे, तो वो हमें नहीं करनी है। वो करते ही हमारा वापस से नया अकाउंट शुरू हो जाता है, तो वो हमें नहीं करनी है। और सिंपल सी चीज़ है कि जो हमने लिया है, जो हमारा है, वो जो हमारा है वो हमारे पास ही रहेगा नहीं, और जो चला गया वो हमारा नहीं है। तो जिस भी तरह का दुख हम लेते हैं, सोचते हैं, होता है मन को तन को, तो वो उसकी वजह कोई भी बने। जब एक्सीडेंट हो जाता है तो अगर खुद किसी और की गाड़ी से हुआ है तो हम उसे ब्लेम करते हैं, और हमारी खुद की गाड़ी से हो जाता है तो हम चुपचाप रह जाते हैं, क्योंकि उसमें हमें कुछ नहीं पता चलता कि ये क्यों है। दोनों ही वजह कर्म है, चाहे सामने वाले ने एक्सीडेंट किया उसकी गलती से हुआ, चाहे हमारी गलती से हुआ।
तो थोड़ा क्लियर हो गया हो तो ठीक है, नहीं तो मुझे फिर से मैसेज करना। बाय।